नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ realme c21y है आपके पास, c11 है या फिर 25y है, तो उसमें आप फुल स्क्रीन डिस्प्ले कैसे इनेबल कर सकते हैं और यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। तो फुल स्क्रीन डिस्प्ले करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको नेविगेशन बार का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सॉरी, आपको यहाँ पे नहीं जाना है, आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको फुल स्क्रीन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी पे, और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और गेस्चर नेविगेशन को आपको on कर देना है। जैसे आप on करेंगे तो यहाँ पे आपके तीनों बटन गायब हो जाएंगे, बैक बटन वगैरह देख सकते हैं नहीं है। लगाना है तो थ्री बटन नेविगेशन लगा देंगे तो बैक बटन आ जाएंगे, हटाना है तो हटा देंगे, तो ये फुल स्क्रीन में हो जाएगा। अब यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो ये वाला ऑप्शन है, आप यहाँ पे ये जो वेज आपका आता है ना एज, इसको आप आ, मतलब कम और ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है, इस टाइप से। तो यहाँ पे इतना सेटिंग आप कर लेंगे। और यहाँ पे आप यूज़ कैसे करना है, तो यूज़ करने के लिए आप अगर राइट हैंड से अपना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो एक बार आप यहाँ से भी बैक कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड से अपना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ से भी आप एक बार बैक कर सकते हैं। कोई चीज़ मिनिमाइज़ करना है तो यहाँ से आप मिनिमाइज़ कर सकते हैं। और टास्क बार लाने के लिए यहाँ पे ऐसे टच करके छोड़ेंगे तो टास्क बार आ जाएगा आपका, ऐसे करके क्लियर कर सकते हैं। साइड में से आपका गूगल असिस्टेंट आ जाता है। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा फुल स्क्रीन डिस्प्ले की। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।